दोस्तों, एक बार बुद्धा अपने प्रवचन देने के लिए, अपने सरमन देने के लिए एक गांव जा रहे थे। उन्हें कुछ गांवों से होकर गुजरना था और वो बीच के एक गांव उनकी शिक्षाओं से, उनके प्रवचन से, उनकी टीचिंग से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। तो जैसे ही बुद्धा वहाँ पहुँचे, लोग तैयार खड़े थे। उन्होंने उनको गाली देना शुरू कर दिया, चिल्लाना शुरू कर दिया, बुरी बुरी बातें बोली और बुद्धा चुपचाप उनकी बातों को सुनते रहे। जब वो चिल्ला चिल्ला कर थक गए तब बुद्धा ने बोला, अगर आपकी बातें ख़त्म हो गई हो तो कृपया मुझे जाने दीजिए, मुझे अगले गांव जाना है और प्रवचन देने हैं, लोग मेरा इंतज़ार कर रहे हैं वहाँ पर। अगर फिर भी आपकी बातें बची हों तो जब मैं वापस आऊँ तब अपनी बातों को पूरा कर लेना, जो आपको सुनाना है, जो भी कुछ कहना है आप कह लेना। तो लोगों ने बड़ी जिज्ञासा से पूछा कि हमने आपको इतनी सारी गालियाँ दी, इतनी बुरी बुरी बातें बोली, आपको जवाब नहीं देंगे? तो बुद्धा मुस्कुराए। उन्होंने बड़े प्यार से बोला कि मैं एक फ्री मैन हूँ, मैं एक आज़ाद व्यक्ति हूँ, मैं पेरिफेरी से काम नहीं करता। पेरिफेरी मतलब ईगो, बाहर का जो आवरण है, मैं वहाँ से एक्ट नहीं करता। मैं अपने सेंटर से यानी अपनी आत्मा से एक्ट करता हूँ, यानी कर्म करता हूँ। तो आपकी जो अब्यूजिव लैंग्वेज है, आपकी जो गालियाँ हैं, मेरी पेरिफेरी को टच कर सकती है, मेरी ईगो को टच कर सकती हैं, मेरी आत्मा, मेरे सेंटर को टच नहीं कर सकती। तो दोस्तों, हमारे जो कृत्य हैं, हमारे जो कर्म हैं, हमारे जो कार्य हैं, वो भी पेरिफेरी से ही होते हैं, ईगोवश ही होते हैं। जो, जो कुछ विचारों का समूह होता है वहीं से उठ के आते हैं, ईगो से उठ के आते हैं। और कर्म, सही कर्म, धर्म वाला कर्म सेंटर से उठ के आएगा, आपकी आत्मा से उठ के आएगा और वह कर्म संपूर्ण होगा, पूरा होगा, टोटल होगा। और जो कर्म ईगो से उठ के आएगा वह फ्रेगमेंटेड होगा, टुकड़ों में होगा। अब कोई कार्य पूरा होना है तो आप किसी से प्यार करते हैं तो वह फ्रेगमेंटेड है, क्योंकि अगला आपसे प्यार करता है तो आप इसलिए उनसे प्यार करते हैं। तो आपका जो प्यार अगर है तो वह फ्रेगमेंटेड है, तो साथ में क्या आ जाएगा, उसमें हेट आ जाएगी। अगर आपका काइंडनेस, आप किसी के लिए दयालुता रखते हैं तो वह भी फ्रेगमेंटेड है, टुकड़ों में है, तो साथ में क्रुएलिटी आ जाएगी। आप कहीं पे क्रूअल बिहेव करेंगे, कहीं पे दयालुता के साथ बिहेव करेंगे। आपका गॉड अगर फ्रेगमेंटेड है तो उस जगह को, उस कर्म को पूरा करने के लिए शैतान वहाँ पर आ जाएगा, डेविल वहाँ पर आ जाएगा। तो दोस्तों, हमें ज़रूरत है अपने सेंटर को पहचानने की, जो कि कृष्ण तत्व है, जो कि राम तत्व है, जो कि हनुमान तत्व है, जो कि महावीर है, जो कि बुद्ध है, रैदास है, मीरा है।
तो आपको उसे पहचानना है। और जितनी ज़्यादा दूरी होगी आपके सेंटर से, यानी आत्मा से, ईगो की, यानी पेरिफेरी की, उतना आपको ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, उतना आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तभी बाहर की जो परिस्थितियां हैं आपके सेंटर को छू भी नहीं पाएंगी, क्योंकि वह उसको छू भी नहीं सकती, वो पेरिफेरी को ही छू सकती हैं। और लोग जब उस ईगो से ऑपरेट करते हैं, इसीलिए वह परेशान रहते हैं। इसीलिए बुद्धा अनटच्ड था, उनका सेंटर पेरिफेरी को टच कर रहा था और रिफ्लेक्ट होकर वापस चला जा रहा था, सेंटर को टच ही नहीं कर पा रहा था। हम लोग ऑपरेट ही बाहर से कर रहे हैं, तो हमारी परेशानियां भी उसी वजह से रिफ्लेक्ट होकर हमारे पास आ रही हैं। तो हमें इन टोटल होके जीना है। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। जब आप खाना खाते हैं तो अगर आप सेंटर से खाएंगे तो आपका फूड ईटिंग कंप्लीट होगी। जब आप पेरिफेरी से खाते हैं, ईगो से खाते हैं, तो आपका फूड तो कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन दिमाग में फिर भी यही चलता रहेगा कि मुझे और कुछ खाना है, और मेरा रह गया कुछ खाना है मेरे को, तो वह फ्रेगमेंटेड होगा। तो दोस्तों, अपने सेंटर को पहचानने की कोशिश कीजिए, अपने राम को पहचानने की कोशिश कीजिए, अपने कृष्ण को पहचानने की कोशिश कीजिए, अपनी आत्मा को पहचानने की कोशिश कीजिए। वह ध्यान भी हो सकता है, वह आपका निष्काम कर्म भी हो सकता है, वह आपकी भक्ति भी हो सकती है। बढ़िए इसकी तरफ, क्योंकि यही मोक्ष की यात्रा है, यही कैवल्य की यात्रा है, यही निर्वाण की यात्रा है, जो कि वैराग्य से होके जाएगी। तभी आप उस रास्ते को पे चल के उस मुकाम तक पहुंच पाएंगे। जय हो।